संविधान बदल देने की धमकी देने वाली बीजेपी नेता पंकजा मुंडे ने एक बार फिर विवादित बयान दिया है। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए पंकजा मुंडे ने कहा, जो लोग सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े करते हैं, उनके गले में बम बांधो और किसी दूसरे देश में भेज दो। उन्होंने कहा कि जिस तरह से एक सैनिक सीमा पर लड़ता है, वैसे ही सैनिकों की तरह लोकतंत्र के लिए लड़िए। दरअसल बीजेपी नेता पंकजा मुंडे महाराष्ट्र के झालना में बीजेपी प्रत्याशी के समर्थन में वोट अपील करने पहुँची थी, जहाँ उन्होंने कहा कि वे पूछते हैं कि सर्जिकल स्ट्राइक कहाँ हुई। मैं कहती हूँ कि राहुल गांधी के गले में बम बांधो और वहाँ पाकिस्तान भेज दो। ऐसा ही नहीं, पंकजा मुंडे ने ऐसा बयान पहली बार दिया हो। इससे पहले भी संविधान बदलने का दावा कर चुकी हैं, जिसे लेकर विपक्षी नेताओं ने उन पर जमकर निशाना साधा था और उनकी जमकर किरकिरी भी हुई थी। अब इस तरह का बयान देना ना कि शर्मनाक है, बल्कि मौजूदा राजनीति में फसादी भी है, जिससे नफरत को बढ़ावा मिल रहा है।